नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं देश का number one news network news eighteen. और मेरे साथ आज बेहद खास मेहमान है बात करने के लिए। वो बॉलीवुड की तो जानी मानी एक्ट्रेस हैं ही, लेकिन इस बार वो हैं भारतीय जनता पार्टी की mandi loksabha seat से प्रत्याशी kangana ranaut. कंगना जी, आपका अभिनंदन है।
बहुत धन्यवाद अमीश जी।
लोग राजनीति से दूर भागते हैं बॉलीवुड वाले, आप उसके और करीब आ गई हैं, तो ये जोखिम क्यों उठाया आपने?
वाकई में जोखिम है ये।
जी
Looking at the hard work that goes into it and far from the glamour, all of you know, हम लोग तो कितना आदी होते हैं और एक्चुअली में एम्बैरेसिंग भी है किस तरह के एक बबल में रहते हैं। हमारे हेयर मेकअप से लेके असिस्टेंट से लेके शेफ ट्रेनर से लेके, और एक ये बहुत ही वास्तविक दुनिया है और जहाँ पर जितनी चाहे रूरल एरिया हो या जितना जिसको ज़्यादा ज़रूरत होती है वहाँ ज़्यादा जाना, you know.
जी जी जी
तो खैर मुझे मेरा ये मानना है कि ये कोई पर्सनल एम्बिशन तो है नहीं कि मुझे जो है नेता बनना है। लोगों को कहना चाहिए कि ये हमारी नेता है, एंड अगर मैं कहूँ कि हाँ मुझे राजनेता बनना है, then it is vulgar. तो in my in my experience ऐसी कुछ सिचुएशन बनी, ऐसी कुछ uh, लोगों ने मुझे इस लायक समझा, इतना uh, कामयाब समझा। उस टाइम पे तो मुझे बड़ा फ्लैटरिंग लगा जब मुझे कहा कि आप खड़े होना चाहेंगी क्या यहाँ से mandi से। इनफैक्ट मुझे दो हज़ार उन्नीस में भी एक ऐसी संभावना बनी थी, उस टाइम भी मुझे पूछा गया था। तो चाहे वो मेरा वर्क वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर हो या मैंने वेरी ओपनली जो हमेशा सरकार का जो है वो, चाहे वो भारत के राष्ट्रवादी जो सरकार का मैंने जो पक्ष लिया है, या मेरी खुद की जो है वो एज एज अ वुमन जो संघर्ष रहा है फ्रॉम, मुझे नहीं लगता कि आज तक भारत के इतिहास में, सिनेमा के इतिहास में एक रूरल एरिया से आने वाली किसी महिला ने, एक आदिवासी एरिया से आने वाली महिला ने जो है फिल्म इंडस्ट्री में इस तरह का सुपरस्टारडम, चाहे जो भी रीज़न रहा हो, उन्होंने जब मुझे ये ये संभावना जब बनी तो मुझे बड़ी खुशी हुई। मैंने कहा अरे वाह यार, हमें ऐसे सोचा है तो why not, let's go for it. लेकिन अब जो जब नानी याद आती है। <laughs>
लेकिन आपको ये, क्योंकि देखिए लोगों के साथ इंटरेक्ट करना अच्छा लगता है। जब मैं आपको आपको सोशल मीडिया पे ट्रैक कर रहा था, लोग आपको बहुत प्यार करते हैं, हर व्यक्ति आपके साथ तस्वीर खिंचवाना चाहता है। एक तो आप बॉलीवुड की जानी मानी एक्ट्रेस है, वो भी एक कारण है। दूसरा, आप mandi की खुद की हैं, mandi की खुद की बेटी हैं, तो क्या आपको लगता है ये जो कनेक्ट है ये आप कर पा रही हैं? और उन्नीस में आपने क्यों मना करा और चौबीस में हाँ क्यों करा?
उन्नीस में एक तो जो संभावना बन रही थी वो मध्य प्रदेश से बन रही थी, और एक तो मैं कभी मध्य प्रदेश में रही नहीं थी, तो हमेशा ये दिल में था कि अगर कभी हो तो अपने ही प्रदेश का जो है वो सेवा करने का मौका मिले। और हमारा देश, हमारा जो प्रदेश है बहुत ही ज़्यादा कई जगहें हैं जहाँ पे पिछड़े हुए हैं, तो मुझे लगा कि एक लॉस्ट अपॉर्चुनिटी हो जाएगी मेरे प्रदेश के लिए, एक लॉस्ट अपॉर्चुनिटी हो जाएगी।